Good morning to all of you. Today I am going to start your English literature book. This is a new book. मेरे प्यारे बच्चों, ये आपकी इंग्लिश किताब की नई वर्जन है। पहले हमने एक वीडियो बनाया था जो आपके पुराने बुक के अनुसार था। अगर आपके पास बुक नहीं है ये न्यू वाले तो आप परचेज कर सकते हैं, स्कूल प्रोवाइड कर चुका है। अगर है तो आप अपना बुक ले लें और बुक खोल कर बैठ जाए और साथ ही साथ जैसा जैसा हम स्टार्ट कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, आप देखते जाएंगे लाइन बाय लाइन और पढ़ते जाएंगे। इस तरह से क्या होगा, आप जल्दी सीख पाएंगे। ओके, तो let's start the first chapter of this book. ये फिगर देख रहे हैं, ये न्यू इमेजेस क्लास फोर, ये क्लास फोर के लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट, ये इस बुक का कंटेंट्स है। इसमें थर्टीन चैप्टर्स है। जैसा कि आप देख रहे हैं, the sound in the evening, black beauty, the fifth golden tickets, L T C, इस तरह से बहुत है। नेक्स्ट, ये इस बुक का चैप-, फर्स्ट चैप्टर है। This is the first chapter, first chapter of this book. The chapter name is the sound in the evening. It is a poem. <clears throat> यह एक कविता है, the sound in the evening, इस बुक की पहली पोएम। बच्चों, हम लोग क्या होता है, शाम में <clears throat> जब सोने जाते हैं, जब शाम होता है तो बहुत सारी आवाज़ें सुनते हैं और बहुत सारी ऐसी आवाज़ें होती है जो हम दिन में सुने रहते हैं, वो अचानक रात में प्रतीत होता है। सारी वातावरण जो हमारा इन्वायरमेंट है वो शांत हो जाता है और हम लोग बहुत सारे आवाज़ शाम में भी सुनते हैं जो शाम के समय में ही उत्पन्न होती है। ऐसे ही आवाज़ों को ये स्पीकर जो है तुलना किया है इस पोएम में। वो बहुत सारे आवाज़ें, बहुत सारे ऐसी आवाज़ें होती है जिसको सुनकर आपको खुशी महसूस होती है। कुछ ऐसी आवाज़ें होती है जो डरावना भी होता है। कुछ ऐसी आवाज़ें होती है जो ऊंची होती है। कुछ ऐसे साउंड्स होते हैं जो प्लीजेंट होते हैं, बहुत सुनने में अच्छा लगता है, बार बार सुनना अच्छा लगता है। कुछ ऐसे साउंड्स होते हैं जो अनप्लीजेंट भी होते हैं।
जिसको सुनना हम लोग नहीं चाहते हैं, लेकिन फिर भी सुनना मजबूरी हो जाती है हम लोगों की। तो ऐसे ही बहुत सारे साउंड्स की पोएट ने इस पोएम में डिस्क्राइब किया है, जिसको हम लोग आज पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं वो कौन कौन से वो सारे साउंड्स हैं। But before the starting this poem we will discuss about the word meaning of this chapter. Chapter शुरू करने से पहले हम लोग इसका वर्ड मीनिंग को जान लें। ये, ये इसका पोएम है, जैसे the sound in the evening देख रहे हैं आप। ये इस पोएम का वर्ड मीनिंग है, देख सकते हैं। Chapter one, poem the sound in the evening. इस वर्ड मीनिंग को आप अपने नोटबुक में नोट कर लें। जब स्कूल खुलेगी तो हम लोग चेक कर देंगे इसको। एक बार देख लें फिर से, वीडियो को पॉज करके इस वर्ड मीनिंग को आप लोग लिख लें। चलिए स्टार्ट करते हैं poem. The sound in the evening go all through the house, the click of the clock and the peak of the mouse. This is the first stanza of this poem. The Hindi meaning of this line, this, these four lines is, इस, इस चार लाइन को हम लोग स्टेंजा बोलते हैं। जो बच्चे नहीं जानते हैं पर वो जान लें, जो पोएम का जो फोर लाइन होता है उसको एक स्टेंजा हम लोग बोलते हैं। तो इसमें बहुत सारे स्टेंजा है जैसे, तो ये पहली चार लाइन का जो मीनिंग है, हिंदी मीनिंग है, वह कह रहा है पोएट स्पीकर कह रहा है कि जो शाम को जी साउंड आती है वो लगभग सभी घरों से होकर गुजरती है, सभी घरों से वो आवाज़ें निकलती है। जैसा the click of the clock and the peak of the mouse, घड़ियों का टिक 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 की आवाज़ें आपने सुना होगा। चूहा जो रात में खुरदता है, कुरेदता है, उसकी कुतरने की आवाज़ सुनाई देती है।
ये साउंड्स हैं। बाद में ये पोएट पूछेगा कि आपने क्या क्या चीज़ का साउंड का मेंशन किया, बच्चा याद रखेंगे, जैसे क्लिक ऑफ द क्लॉक, घड़ियों का टिक टिक करना, pick of the mouse, mouse का पिक करने की आवाज़, कुतरने की आवाज़, इस तरह से बहुत सारे साउंड्स हैं। Next stanza, the footsteps of people upon the top floor, the skirts of my mother that brush by the door. It means ऊपरी फ्लोर पे छत के लोगों की जाते हुए आवाज़, पैरों की आहट, पैरों की आवाज़ सुनाई देते हैं जो बगल से या छत पे होकर गुजरते हैं। The skirt of my mother, उसकी मम्मी की जो स्कर्ट्स, जो घाघरा है, जब वह दरवाजे को स्पर्श करता है, टच करता है, तो एक सरसराहट की आवाज़ होती है, वो आवाज़ें सुनता है speaker. Next, the creak in the boards and the creak of the chairs, the fluttering murmurs outside on the stairs. It means यह स्पीकर जो है शाम में इसको आभास होता है उस स्कूल के बीते हुए समय का, जब स्कूल में जब एक टीचर एक बोर्ड पे पढ़ाता है, जब चौक से पढ़ाता है तो एक आवाज़, एक अजीब तरह की आवाज़ उत्पन्न होती है। जब आप चेयर को मूव करते हैं, चेयर को एक जगह से दूसरी जगह घिसका के ले जाते हैं, तो वहाँ भी एक साउंड जनरेट होती है। दोनों में थोड़ी सी डिफरेंट है, क्रीक स्पेलिंग अलग-अलग है, प्रोनाउंसिएशन सेम है। Creak in the boards and creak of the chairs. The fluttering murmurs, it means वह कंपन, सरसराहट, कुछ सरसराहट सुनाई देती है, कुछ सरसराहट होती है जो आउटसाइड ऑन द स्टेयर, सीढ़ी के बगल में कुछ लोग बातें कर रहे होते हैं जिनकी फर सरसराहट जो है सुनाई देता है। The ring of the bell, the arrival of guests, the laugh of my father at one of his jests. दरवाजे का बेल की आवाज़ें, जब कोई गेस्ट आता है, डोर बेल बजाता है तो उसकी आवाज़ें सुनता है स्पीकर, सुनती है sorry. At one of his jest, जब उसके पापा हँसते हैं किसी कहानी पे, किसी जोक्स पे जब वो हँसते हैं, उनकी साउंड्स।
The clashing of dishes as dinner goes in, the babble of voices that distance makes thin. It means जब डिनर की समय आती है, जब रात का भोजन करने जाते हैं, तो जब वो थालियों की क्लैशिंग, झनझनाहट, जब थाली आप लेने जाते हो, थाली उतारते हो, खाना परोसते हो, तो उसमें झनझनाहट एक कंपन होती है, क्लैशिंग होती है। बहुत सारे बर्तन जब एक दूसरे से टकराते हैं तो क्लैशिंग होती है। तो उसकी साउंड्स को यहाँ पे डिस्क्राइब किया है। द बेबल्स ऑफ वॉइसेस, कल बेबल्स कल कल की ध्वनि यानी बड़बड़ाहट, कुछ ऐसी ध्वनि साउंड्स होती है जो लगता है कि वह साउंड से बहुत हमारे नज़दीक है, जो डिस्टेंस को नज़दीकी बना देती है। ऐसा आभास होता है कि बहुत हमारे करीब से वह ध्वनि निकल रही है। तो अभी इसके फर्स्ट पेज में हमने बहुत सारे साउंड्स का चर्चा किया, जैसे कि click of the clock, peck of the mouse, footsteps of people, लोग लोगों की कदमों की आहट, skirts of my mother that brush by the door, creak of boards, creak of the chairs. आप याद रखेंगे ये सारे sounds. The ring of bell, the laugh of my father, the clashing of dishes, babble of voices. Turn your page, come on the next page. The mewing of cats that seem just by my ear, the hooting of owls that can never seem near. बिल्ली की आवाज़, म्याऊं म्याऊं की आवाज़ है, ऐसा लगता है कि इसके कान के नज़दीक ही सुनाई दे रहा हो। द हुटिंग ऑफ आउल्स, उल्लू की आवाज़ है जो कभी इसके नज़दीक प्रतीत नहीं होता हो। यानी कहने का मतलब कि बिल्ली की आवाज़ इसके कान के नज़दीक सुनाई देती है, लगता है ऐसा कि इसको कान का नज़दीक है, लेकिन वहीं उल्लू की आवाज़ें है जो है इसके कान तक नहीं पहुंच सकती है, नहीं पहुंच पाती है। The queer little noises that no one explains, ऐसा विचित्र आवाज़, ऐसा अजीब आवाज़ जो कोई एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता है। कुछ कुछ ऐसी आवाज़ें होती है जिसको हम लोग एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि वह किस तरह का आवाज़ है, ऐसी अजीब विचित्र आवाज़ें सुनाई देती है। Next, till the moon through the slats.
Of my window blind rains and the world of my eyes and my ears melts like steam as I find my pillow the world of my dream. कह रहा है कि कि जब तक चाँद बाहर नहीं आ जाता है, इसके खिड़की से देखती है, खिड़की से चाँद नज़र आता है, जब तक चाँद बाहर नहीं निकल जाती है, जब तक यह सो नहीं जाती है। और कह रही है कि ये पूरा जो दुनिया जो है मेरे आँखों के इस संसार में, आँखों की इस दुनिया में मेरे कान जो है वो वाष्प की तरह पिघल जाते हैं, उस भाप की तरह पिघल जाते हैं। और मेरा तकिया जो है यह सपनों का संसार नज़र आता है, सपनों की दुनिया नज़र आता है। यही इस पोएम का समरी है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका क्वेश्चन आंसर के बारे में डिस्क्राइब करेंगे। एक बार फिर से आप लोग इस वीडियो को सुन लेंगे, रिपीट कर लेंगे। Thank you to all.